हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को हमारे चैनल में स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में आप सीखेंगे Microsoft Excel में 10 मोस्ट यूजफुल फार्मूला के बारे में, जो कि यहाँ पे हमने टाइप करके रखे हुए हैं। जैसे Count है, Count ए है, Countblank है, sum है, sumif है, Countif है, PMT है, IPMT और PPMT। ये सभी फार्मूला के बारे में आज हम आपको स्टेप बाय स्टेप सिखाने वाले हैं। सबसे पहले दोस्तों Count, Count का मतलब होता है दोस्तों गिनती करना। अगर यहाँ पे कोई भी नंबर को ये जो टाइप किए हुए हैं सभी को गिनना है तो यहाँ पे हम Count formula का यूज करेंगे। सबसे पहले यूज करने के लिए आपको क्या करना है, इक्वल का साइन देना, साइन का चिन्ह देना और यहाँ पे आपको टाइप करना count, C O U N T. Count type करने के बाद आपको कीबोर्ड पे टैप प्रेस करेंगे, इस तरह से Count आ जाएगा। और जितने नंबर को आपको Count करना है, गिनना है, उतने नंबर को आप सेलेक्ट करेंगे। जैसे हम इतने नंबर को गिनना चाहते हैं सेलेक्ट करेंगे। आप यहाँ पे ब्रैकेट को बंद करने के बाद आपको इंटर की प्रेस करना है। दोस्तों इस तरह से हो गया। अगर दोस्तों यहाँ पे कुछ नंबर अगर नाम लिखा हुआ रहेगा टेक्स्ट तो कैसे हुआ, जैसे हम यहाँ पे राम टाइप कर देते हैं और यहाँ पे हम Mohan, M O H A N, जैसे यहाँ पे हमने टाइप कर दिए, कुछ नाम के यहाँ पर टाइप कर दिए तो Count इसको Count करता है कि नहीं। तो दोस्तों यहाँ पे Count जो होता है किसी प्रकार के सिंबल या कुछ नाम लिखा हुआ है वो गिनता नहीं है, ये सिर्फ नंबर जो लिखा हुआ उसी को ये Count करता है। जैसे हम यहाँ पे एक साइन देते हैं परसेंट का, इस तरह से। अगर दोस्तों यहाँ पे देखते हैं आप Count का फार्मूला लगा के ये Count करता है कि नहीं, तो इक्वल का चिन्ह देंगे और यहाँ पे हम लिख देंगे Count. जैसे Count यहाँ पे लिखेंगे उसके बाद हम पूरे को सेलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ पे क्या करते हैं कि ब्रैकेट के बंद करने के बाद आपको इंटर की प्रेस करना। देखिए टोटल चौदह, मतलब यहाँ पे चौदह नंबर ही चौदह नंबर है टाइप किया हुआ है, ये नाम जो लिखा हुआ वो Count नहीं किया है। तो ये नाम Count कौन सा फार्मूला करेगा तो उसको लिए आपको लगाना Count ए, इसको Count ए भी बोल सकते हैं और Counta भी बोल सकते हैं। जैसे लगाते हैं यहाँ पे इक्वल का चिन्ह देंगे और Counta सी ओ यू, जैसे नीचे में आ गया Counta, यहाँ पर सेलेक्ट करने के बाद हम टैब की प्रेस कर लेते हैं और यहाँ पे पूरे को सेलेक्ट करने के बाद आपको क्या करना है, ब्रैकेट को बंद करने के बाद इंटर की प्रेस करेंगे। देखिए सत्रह आ गया, मतलब चौदह पहले से था और इसमें से तीन जुट गया है, ये तीन दो नाम लिखा हुआ एक साइन है परसेंट का। तो इस प्रकार से दोस्तों आप Count और Count ए का यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों Countblank. अगर दोस्तों इसमें Countblank का मतलब है कि खाली सेल को गिनना जिसमें कुछ टाइप किया हुआ नहीं है। अगर इतने के अंदर आप गिनना चाहते हैं तो कैसे गिनें, जैसे यहाँ पे हम कुछ इसको कॉपी कर लेते हैं और यहाँ पे क्या करते हैं पेस्ट कर देते हैं। यहाँ पे करने के बाद यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं, देखिए नाम आ गया और यहाँ पे भी हम पेस्ट कर देते हैं।
क्लिक करेंगे और यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। सॉरी, यहाँ पे सेलेक्ट करते हैं, कॉपी कर लेते हैं और यहाँ पे सेलेक्ट करने के बाद हम पेस्ट कर देते हैं इस तरह से। चलिए यहाँ पे हमने वही नाम को कॉपी करके हम पेस्ट कर दिए हैं। आप इसमें गिनना चाहते हैं कि कितने सेल खाली है जिसमें कुछ टाइप किया हुआ नहीं है, तो उसको करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, Countblank का फार्मूला लगाएंगे। जैसे यहाँ पे लिख देते हैं इक्वल का चिन्ह देंगे, C O U N T count, और नीचे देखिए यहाँ पे ब्लैंक लिखा हुआ है, सेलेक्ट करेंगे और कीबोर्ड पर टैब की प्रेस करेंगे। इसके बाद हम पूरे को सेलेक्ट कर लेते हैं और सेलेक्ट करने के बाद आपको ब्रैकेट बंद करने के बाद इंटर की प्रेस करना है। जैसे तेईस, मतलब तेईस ऐसा सेल है जिसमें कि कुछ लिखा हुआ नहीं है। जैसे हम Count कर लेते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस। मतलब ये जो बॉर्डर किया हुआ है इसके अंदर तेईस ऐसे सेल हैं जिसपे कि कुछ लिखा हुआ नहीं है। Countblank का मतलब होता है दोस्तों कि जो खाली सेल है उसको सिर्फ ये Count करता है, गिनता है। नेक्स्ट है दोस्तों sum. sum का यूज कैसे करेंगे, जैसे यहाँ पे हम सेलेक्ट करके कुछ टाइम डिलीट कर देते हैं। sum के लिए यहाँ पे इक्वल कर देंगे। sum का मतलब होता है ऐड करना, जोड़ना किसी भी नंबर को। यहाँ पे हम sum लिख देते हैं और sum लिखने के बाद आपको जिस नंबर को ऐड करना वो सभी नंबर को हम सेलेक्ट करेंगे और ब्रैकेट को बंद करने के बाद आपको इंटर की प्रेस करेंगे तो जुड़ जाएगा। मतलब इतने नंबर को यहाँ पे जोड़ दिया गया है। लेकिन दोस्तों अगर इसमें से कुछ ही नंबर को आपको जोड़ना है, जैसे हमको बारह को जोड़ना है, दस को जोड़ना है, बारह को जोड़ना है, इस प्रकार से हम अलग अलग नंबर को जोड़ना चाहते हैं तो कैसे जोड़ेंगे, तो उसको लिए आप sum से भी जोड़ सकते हैं। जिससे हम sum यहाँ पे लिख देते हैं और यहाँ से अगर जिस नंबर को जोड़ना उसको सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से प्लस का साइन देंगे, फिर सेलेक्ट करेंगे बारह को, फिर प्लस का साइन देंगे, फिर बारह को सेलेक्ट करेंगे, फिर प्लस का साइन देंगे और फिर बारह को सेलेक्ट करेंगे और लास्ट में आपको प्लस का साइन नहीं देना, ब्रैकेट बंद करने के बाद आपको इंटर की प्रेस करना। ये एक तरीका है, इस तरह से जोड़ सकते हैं। नेक्स्ट दूसरा तरीका है कि इक्वल का साइन देंगे और उसके बाद आपको क्या करना है, सेल को सेलेक्ट कर लेना है और प्लस का साइन देना, फिर सेल को सेलेक्ट कर लेना, प्लस का साइन देंगे, सेलेक्ट करेंगे, प्लस का साइन देंगे। इसी तरह से आपको सभी को सेलेक्ट करना और इंटर की प्रेस करेंगे तो इस तरह से आ जाएगा। लेकिन दोस्तों अगर बहुत सारे नंबर बना हुआ रहेगा, लिखा हुआ रहेगा तो इस तरह से संभव नहीं है। तो उसको लिए आपको क्या करना है कि sumif का फार्मूला लगाना है। sumif का फार्मूला कैसे लगाते हैं हम लगा के यहाँ पे दिखाते हैं। जैसे दोस्तों इस नंबर में हमने टाइप की, हम चाहते हैं कि बारह से ऊपर जितने भी नंबर लिखे हुए हैं सिर्फ उसको हम ऐड करना चाहते हैं। बारह से बारह और बारह के नीचे जो भी लिखा हुआ है उसको हम ऐड नहीं करना चाहते हैं। तो उसको लिए आपको sumif फार्मूला मारते हैं। कहने का मतलब है दोस्तों पार्टिकुलर पार्टिकुलर नंबर को जोड़ने के लिए इसका यूज करेंगे। जैसे यहाँ पे हम लिख देते हैं sum, S U M sum और इफ।
इसके बाद दोस्तों हम पूरे इतने रेंज में जो सेलेक्ट किए हुए हैं, इतना रेंज में हम चाहते हैं कि सिर्फ 12 से ऊपर जितने भी नंबर हैं बड़े वो सभी को ऐड करना है। तो देंगे इस तरह से डबल कॉमा देंगे और यहाँ से क्या करना है आपको 12 से ऊपर तो ग्रेटर देन देंगे हम, और इसके बाद हमको 12 यहाँ पे टाइप कर देना है क्योंकि 12 से ऊपर हम सभी नंबर को ले जोड़ना चाहते हैं। उसके बाद यहाँ से इस तरह से देने के बाद आपको ब्रैकेट बंद कर देना है। और इसके बाद आपको क्या करना है, एंटर की प्रेस करना है। तो देखिए 178 आ गया। तो इस प्रकार से अगर चाहते हैं कि 12 से नीचे सभी नंबर को जोड़ना है तो कैसे करेंगे, फिर इक्वल का साइन देंगे और यहाँ से sum इफ का फार्मूला लगाएंगे। इसके बाद आपको फिर से उसी रेंज को सिलेक्ट करना है। आप 12 से नीचे करना है तो कॉमा देने के बाद आपको क्या करना है, इस टॉपिक कॉमा देने के बाद अब आपको लेस देन देना है क्योंकि 12 से नीचे हम सभी को ऐड करना चाहते हैं। इसके बाद यहाँ पे देने के बाद इस तरह से आपको यहाँ पे ब्रैकेट को बंद कर देना है और आपको इंटर की प्रेस करना है। देखिए 12 से नीचे सभी नंबर को ऐड हो गया। देखिए 12 से नीचे कौन सा, 7 है, 10 है और यहाँ पे 2 है, तो सात दो नौ और दस उन्नीस हो गया इस तरह से। नेक्स्ट है दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि 12 सिर्फ बड़े को जोड़ना है, 12 जो है सिर्फ 12 को हमको ऐड करना है, तो कैसे करेंगे, तो आपको क्या करना है, फिर से सम इफ का फॉर्मूला लगाना है, एस यू एम सम और इफ। इसके बाद आपको क्या करना है, उसी सेल को सेलेक्ट करना है। आप कोई भी सेल को रेंज को सिलेक्ट कर सकते हैं, ई वी नंबर को सिलेक्ट कर सकते हैं, ई भी कर सकते हैं, ये आप पे डिपेंड करता है। और यहाँ पे कॉमा लगाना है। इस लगाने के बाद आपको क्या करना है कि सिर्फ 12 जोड़ना, तो 12 के इक्वल 12 को बराबर सभी जोड़ना, तो 12 यहाँ पे टाइप करेंगे, यहाँ पे बराबर का चिन्ह देंगे और यहाँ से ब्रैकेट को बंद करने के बाद इंटर की प्रेस करेंगे। देखिए 12 एक बार आया है, दो बार और तीन बार और चार बार, 12 को 4 से गुना करेंगे तो 48 आएगा। तो इस प्रकार से आप जोड़ सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि 12 भी जुटे और 12 से ऊपर जितने भी नंबर हो उसको भी ऐड करना, तो उसको लिए क्या करना होगा, उसको लिए भी सम इफ का ही फार्मूला लगाना, इक्वल देंगे और सम इफ. इसके बाद आपको क्या करना है, नंबर को सिलेक्ट करना है। हमको लगाना है कि 12 भी आना चाहिए और 12 से ऊपर सभी नंबर को भी जोड़ना है, तो उसको लिए आपको ग्रेटर देन देंगे, इसके बाद 12 देंगे। ग्रेटर देन कहने का मतलब हुआ 12 से ऊपर सभी नंबर और 12 भी, 12 से जो है वो भी 12 जुड़ना चाहिए, तो इसलिए हम बराबर दे दें 12 का। इसके बाद हम इस तरह से करने के बाद ब्रैकेट को बंद करेंगे और एंटर की प्रेस करेंगे। सॉरी दोस्तों, यहाँ पे कुछ फार्मूला गलत टाइप हो गया है। यहाँ पे गलत इसलिए टाइप हो गया कि यहाँ पे डबल कॉमा इस तरह से नहीं दिए हैं। इसके बाद आपको एंटर की प्रेस करेंगे तो आ जाएगा। अगर 12 से नीचे और 12 भी जुटे जोड़ना है तो उसको लिए भी आपको इस फार्मूला का लगाना इसी तरह से। नेक्स्ट है दोस्तों Countif. Count if का काम है, अगर आप चाहते हैं सिर्फ 12 कितने जगह लिखा हुआ उसको आपको गिनती करना है, गिनना है कितने जगह लिखा हुआ, तो उसको लिए क्या करेंगे, यहाँ पे करना है equal account, C O U N T count और इफ लिखने के बाद आपको इस तरह से पूरे रेंज को सेलेक्ट कर लेना है और सेलेक्ट करने के बाद आपको इस तरह से कॉमा देना है। आप सिर्फ बारह को गिनना है तो यहाँ पर इक्वल दें, क्योंकि बारह के बराबर गिनना हमको, यहाँ पे बारह देंगे और इस तरह से करने के बाद ब्रैकेट को बंद करने के बाद इंटर करेंगे। मतलब देखिए बारह चार जगह लिखा हुआ। आप चाहते हैं बारह के ऊपर जितने भी नंबर है उसको Count करना है, गिनना है, तो फिर से आपको Countif का फार्मूला लगाना है, इक्वल का साइन देंगे और यहाँ से C O U N T count और I F if पूरे को सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद कॉमा देंगे, इस तरह से डबल कॉमा देने के बाद आपको क्या करना है कि यहाँ पे बारह से हम ऊपर गिनना चाहते हैं तो ग्रेटर देन देंगे और यहाँ पे बारह लिखेंगे और इसके बाद देने के बाद आपको इक्वल ब्रैकेट बंद कर देना है, उसके बाद आपको इंटर की प्रेस करना है। तो मतलब तीन है, बारह से बड़े नंबर तीन है, चौदह है, एक सौ आठ है और यहाँ पे छप्पन है। अगर नीचे करना है तो इसी तरह से फिर इक्वल का साइन देंगे और यहाँ से count C O U N T count और इफ लगाएंगे और लगाने के बाद आपको फिर से सेलेक्ट करना है और सेलेक्ट करने के बाद आपको कॉमा देना है, ये डबल कॉमा देने के बाद आपको क्या करना है कि नीचे करना, मतलब छोटा गिनना, बारह से छोटा तो हम लेस देन देंगे और इसके बाद बारह टाइप करेंगे और इस तरह से देने के बाद ब्रैकेट को बंद कर देंगे। इसके बाद इंटर की प्रेस करेंगे तो मतलब तीन है, बारह से छोटा भी तीन है और बारह से बड़ा भी तीन है। देखिए सेवन है, टेन है और टू है। नेक्स्ट फार्मूला है दोस्तों PMT, IPMT और PPMT, इसको हम नेक्स्ट शीट पे बताते हैं। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ टाइप हमने कर दिए हैं PMT, IPMT और PPMT। मतलब यहाँ पे एक टेबल हमने बना दिए हैं, इस पे हम ये फार्मूला तीनों का यूज करके दिखाते हैं अभी हम। पहला फार्मूला दोस्तों PMT, मतलब सुमन कुमार लोन लिया है, मतलब लोन अमाउंट टोटल कितना लिए, एक लाख अस्सी हज़ार रुपये। इसका रेट मतलब ब्याज जो है आठ परसेंट है और लोन पीरियड जो है पाँच ईयर है। यहाँ पे आप ईयर भी लिख सकते हैं। मतलब कहने का हुआ कि सुमन कुमार जो है एक लाख अस्सी हज़ार रुपया लोन लिए हैं आठ परसेंट की दर से और यहाँ से पाँच साल के लिए लिए हैं। तो अब आपको यहाँ पे निकालना है कि कितने मंथ पर मंथ हमको पैसा दिया जाए कि एक लाख अस्सी हज़ार रुपया पाँच साल में पूरा हो जाए कंप्लीट। तो उसको लिए आपको हम निकालना है PMT। PMT का मतलब होता है दोस्तों पर मंथ इंस्टॉलमेंट। यहाँ पे आपको PMT का फार्मूला लगाना है और यहाँ से देखिए यहाँ पे नीचे लिख रहा है फार्मूला के कि आपको पहले रेट लेना है। रेट का मतलब हुआ आठ परसेंट और यहाँ से हमको इसको डिवाइड करते हैं बारह से, क्योंकि हमको ईयर में करना है। और इसके बाद आपको क्या करना है, कॉमा देना है। इसके बाद आपको क्या करना है, एन पी आर मतलब हो गया नंबर ऑफ पीरियड, कितने साल के लिए, पाँच साल के लिए। इसको हमको मंथ में निकालना है तो मंथ किए और उसके बाद आपको कॉमा देना है। आपके बाद है पी वी, पी वी का मतलब होता है प्रेजेंट वैल्यू। प्रेजेंट वैल्यू कितना है, एक लाख अस्सी हज़ार। उसके बाद ब्रैकेट को हम क्या करेंगे, बंद करेंगे और इंटर की प्रेस करेंगे। मतलब कहने का हुआ कि तीन हज़ार छः सौ उनचास रुपया और पचहत्तर पैसे आपको पर मंथ देंगे पाँच साल तक, तो आपको एक लाख अस्सी हज़ार रुपया कंप्लीट हो जाएगा। अगर दोस्तों इसमें अगर हमको निकालना है तीन हज़ार छः सौ उनचास दशमलव पचहत्तर पैसे में कितना ब्याज जा रहा है, कितना इंटरेस्ट लग रहा है हमको, वो कैसे निकालेंगे। उसको निकालने के लिए आपको क्या करना है कि IPMT का फार्मूला लगाना है। इक्वल देंगे IPMT लगा दिए। इसको हम क्या करना है, पहले रेट देना, रेट हम यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे और इसको डिवाइड करेंगे बारह से और कॉमा देंगे यहाँ पे। इसके बाद आपको पीरियड देना है, मतलब कितने साल के लिए, पाँच साल के लिए, इसको हम बारह में से डिवाइड करेंगे। सॉरी, इसके बाद पहले निकालना है कि इंटरेस्ट आप कितने महीने का निकालना चाहते हैं। हम एक महीने का निकालना चाहते हैं, एक यहाँ पे पहले टाइप कर देंगे। सॉरी, यहाँ पे हम एक टाइप कर देंगे और कॉमा दे देते हैं। इसके बाद यहाँ पे कॉमा देने के बाद आपको प्रेजेंट वैल्यू दे देना है और उसके बाद ब्रैकेट को बंद कर देना। देखिए पहले हम रेट दिए, एक महीना का हम ब्याज निकालना चाहते हैं, कितना ब्याज लग रहा है, यहाँ पे पीरियड दिए, कितना अवधि, पाँच साल के लिए, और यहाँ से प्रेजेंट वैल्यू। इसके बाद आपको इंटर की प्रेस करना, मतलब इतना में आपको बारह सौ रुपया ब्याज जा रहा है पर मंथ, आपको कितना जाता है, बारह सौ रुपया ब्याज लग रहा है। लेकिन principal, principal per month instalment का मतलब आपका कितना मूलधन लग रहा है आपका, तो उसको निकालने के लिए आपको यहाँ पे इक्वल देंगे P P M T, principal per month instalment. यहाँ पे रेट लेंगे, बारह से डिवाइड कर देंगे, इसके बाद कॉमा देंगे, वन एक मंथ का निकाल रहे हैं इसलिए वन दिए यहाँ पे, और इसके बाद पीरियड देते हैं और डिवाइड गुना करते हैं बारह से, क्योंकि मंथ में को बदलना। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे कॉमा देने के बाद प्रेजेंट वैल्यू दे देंगे, ब्रैकेट को बंद कर लेते हैं। इसके बाद इंटर की प्रेस करेंगे, मतलब दो हज़ार चार सौ उनचास रुपया और पचहत्तर पैसे ये मूलधन आपको जा रहा है। यहाँ पे अगर ये दोनों को जोड़ा जाए, दोनों का ब्याज देखिए यहाँ पे निकल जाए, जैसे हम सम का फार्मूला लगाते हैं एस यू एम और ब्रैकेट को ओपन करते हैं और ये दोनों को ऐड करने के बाद ब्रैकेट को बंद करके हम इंटर की प्रेस करेंगे। देखिए टोटल यहाँ पे लग गया। मतलब कहने का दोस्तों हुआ कि सुमन कुमार जो एक लाख अस्सी हज़ार रुपया लोन लिए हैं आठ परसेंट की दर से और पाँच साल के लिए, अगर पर मंथ हो तीन हज़ार छः सौ उनचास रुपया पचहत्तर पैसे अगर देंगे, पाँच साल तक लगातार देते रहेंगे तो पूरे एक लाख अस्सी रुपया जो लोन लिए हैं वो कम्प्लीटली क्या होगा, चुक जाएगा, मतलब पूरे सज जाएगा। तो इस प्रकार से दोस्तों आज की इस वीडियो में ये सही फार्मूला के बारे में आप जानें। ये फार्मूला कैसा लगा आप कमेंट में ज़रूर बताएं।